Hello guys, welcome to my channel Vinayak cooking and craft. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप गुलाब की जो पंखुड़ियाँ होती हैं उन्हें किस तरीके से सुखा के स्टोर कर सकते हैं और इनका इस्तेमाल आप ठंडई और आइसक्रीम, मिठाइयों, केक कहीं पे भी डेकोरेशन के लिए कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने दो गुलाब तोड़ लिए हैं और ये बिल्कुल देसी गुलाब है, मैंने अपने घर में लगाया है, उसे ही दो फूल मैंने इस तरीके से तोड़ लिए हैं। फूल बिल्कुल पका हुआ है। तो ये देखिए, इनकी जो पत्तियाँ बिल्कुल ईज़िली अलग अलग इस तरीके से हो जा रही हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि इन्हें अच्छे से ये देखिए साफ़ करना है और फिर इन्हें धोना है। तो अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगी और दो से तीन बार इन्हें अच्छे तरीके से हम वॉश करेंगे। तो इन्हें आपको अच्छे से धो लेना है। तो अब मैंने इन्हें अच्छे तरीके से दो से तीन पानी से धो लिया है और इस तरीके से एक छन्नी के ऊपर थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि इनका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाए, फिर हम इन्हें सुखाएंगे। तो पूरा पानी मैंने अच्छे से ये देखिए सुखा लिया है और अब हम इसे इस तरीके से एक कॉटन के कपड़े पे बिल्कुल पतला बारीक एक एक ऐसे जो इनकी पंखुड़ियाँ हैं, पत्तियाँ हैं, इन्हें इस तरीके से फैला देंगे और चार से पाँच घंटे बाद हम इन्हें फिर से पलट देंगे। तो ऐसे ही करके हमें इन्हें सुखा लेना है। आप पंखे के नीचे खुले हवा में इन्हें सुखाइए और आप इन्हें धूप में मत सुखाइए। अगर आप धूप में नहीं सुखाएंगे, यानी अगर अंदर आप छाँव में इन्हें सुखा रहे हैं तो इनका कलर भी ऐसे ही दिखेगा और स्वाद भी, महक भी इनकी बरकरार रहेगी। तो चलिए इन्हें हम सुखा लेते हैं, फिर हम इन्हें स्टोर करेंगे। तो ये देखिए, पूरे 24 घंटों तक मैंने इन्हें सूखे सुखा लिए हैं अच्छे से। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से सूख गए हैं और इसे मैंने धूप में नहीं सुखाया है, घर में ही पंखे के नीचे सुखाया है। तो बहुत ही अच्छे से ये सूख गया है। अब आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के स्टोर करके रख लीजिए, साल भर तक ये ख़राब नहीं होंगे। और जहाँ भी यूज़ करना है आप इनका इस्तेमाल करिए। महक भी, खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। आप इनका इस्तेमाल मिठाई में, आइसक्रीम में, ठंडाई में और कई सारे पुडिंग में, डिज़र्ट में कहीं पे भी कर सकते हैं। और ये देखिए, बहुत ही सुंदर कलर भी लग रहा है, तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे और आपको मार्केट से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है, घर में ही आप इसे तैयार कर सकते हैं बहुत ही आराम से। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye friends.